कि पूरे देश का जो माहौल है वो बिगाड़ा जा रहा है और भाजपा वाले समझ गए हैं कि उनकी जो नीतियां हैं जो विफल रही हैं पूरी तरह से।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Rajya Sabha सांसद और आम आदमी पार्टी के नेता sanjay singh को 5 दिन की ED remand पर भेजा गया है। लगातार हर दिन sanjay singh से पूछताछ की जाएगी और इसी का विरोध यहां पर तमाम विपक्षी पार्टियां कर रही हैं और ये कह रही हैं कि अपनी मन मर्जी से ये ED अधिकारी कार्यवाही करते हैं, विपक्ष पर किसी भी पार्टी पर करते हैं। बिहार में तेजस्वी यादव पर की गई थी, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की पार्टी पर निशाना साधा जा रहा है, क्योंकि केंद्र सरकार यहां पर अभी तक अपनी सरकार नहीं बना पा रही है, तो हड़बड़ाहट में ED की कार्यवाही यहां पर sanjay singh के खिलाफ अब देखी गई है कि एक एक करके आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं को जेल में डालते हुए आम आदमी पार्टी को तोड़ दिया जाए। इस विषय में samajwadi party के मुखिया akhilesh yadav ने कई बड़े बयान ED के खिलाफ दिए। अब इसी कड़ी में यहां पर उनकी पत्नी और मैनपुरी से सांसद dimple yadav ने भी ED को फटकार लगाई है। क्या कुछ कहा है, देखिए जरा।
जिस तरह से ED की छापेमारी हो रही, अबू आजमी पे भी हुई, sanjay singh आम आदमी पार्टी के नेता भी गिरफ्तार हुए, आपको क्या लग रहा है ये?
मैं समझती हूँ कि पूरे देश का जो माहौल है वो बिगाड़ा जा रहा है और भाजपा वाले समझ गए हैं कि उनकी जो नीतियां हैं जो विफल रही हैं पूरी तरह से और जनता में त्राही त्राही मची हुई है। और एक तरह जहां जनता अपने परिवार, अपने बच्चों का भविष्य देख रही है, जहां नौकरियां नहीं हैं युवाओं के पास, जहां किसान भी बदहाल है और जहां महिलाएं भी सुरक्षित नहीं हैं, तो जनता समझ रही है बात और लगभग एक दशक पूरा होने जा रहा है और इस बार लोग इसी संदेश के साथ जाएंगे कि उन्हें अपने परिवार का, अपने बच्चों का भविष्य को सुधारना है और इसी उस पर वोट करने जा रहे हैं।
जिस तरह से यूपी में चुनावी स्टंट मान रही है।
अब ऐसे में आपको ये बता दें कि विपक्षी पार्टी ने कुछ वक्त पहले एक बड़ी लड़ाई लड़ी थी, ED CBI की कार्यवाही के खिलाफ कोर्ट का भी रुख किया था, लेकिन वहां पर उनको इंसाफ नहीं मिला था। लेकिन क्या ऐसे में देखा जाए कि यही कार्यवाही विपक्ष पर होती रहेगी तो कब तक सहन किया जाएगा? क्या यहाँ पर कोई कार्यवाही इन ED अधिकारियों के खिलाफ नहीं होनी चाहिए? क्या निष्पक्ष रूप से जांच नहीं होनी चाहिए? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।